साथ कुछ खास मेहमान जुड़ गए हैं, राजनीति के खास मेहमान, मैं तारुफ आपको करा दूं। अनुजा कपूर जी हमारे साथ हैं बीजेपी से, और Ghanendra Bhardwaj हमारे साथ आम आदमी पार्टी से जुड़ गए हैं। कुछ ही देर में हमारे साथ नीरज मिश्रा कांग्रेस से जुड़ेंगे और टाउन प्लानर राजीव मिश्रा भी हमारे साथ होंगे, लेकिन फिलहाल हमारे साथ अनुजा जी हैं और घनेन्द्र जी हैं। घनेन्द्र जी, मैं आपका सबसे पहले रुख करना चाहूंगी। क्या सिर्फ राजनीति होगी? क्या कोई अपनी जिम्मेदारी लेगा कि कहीं ना कहीं कमी हमारी तरफ से भी थी? और एक बहुत बड़ा सवाल, मानसून हर साल आता है, इस तरह की स्थिति हर बार बाढ़ नहीं आती है, लेकिन फिर भी इस तरह के हालात ना हो उसको लेकर हमारा ड्रेनेज सिस्टम ही ठीक करवा लिया जाए, ये तो एक बड़ी जिम्मेदारी आप ले सकते हैं कि नहीं? और अगर आप इसका भी ठीक रहा, आप उस पर दूसरी पार्टी अगर आप बीजेपी पर सौंपेंगे, क्योंकि आप ये कहेंगे कि आप छह महीने से ज्यादा आप, आपको वक्त हुआ नहीं है, इतनी जल्दी हम सुधार नहीं आ सकता, लेकिन जिम्मेदारी तो लेनी ही पड़ेगी ना, समन्वय तो बनाना ही पड़ेगा ना।
मानती है, हमारे नेता Arvind Kejriwal मानते हैं कि कम से कम आपदा की स्थिति में किसी भी तरीके की राजनीति नहीं होनी चाहिए। ये आपदा की स्थिति है, दिल्ली के सब लोगों को मिलकर काम करना चाहिए। दिल्ली सबकी है, दिल्ली Arvind Kejriwal की भी है, दिल्ली आम आदमी पार्टी की भी है, दिल्ली भारतीय जनता पार्टी के लोगों की भी है। लेकिन अगर आप देखेंगे जब से इस तरीके की आपदा की स्थिति दिल्ली में बनी है, दिल्ली के मुख्यमंत्री आपको सड़क पे काम करते हुए मिल जाएंगे, दिल्ली का जल मंत्री, दिल्ली की रेवेन्यू मिनिस्टर, दिल्ली का पीडब्ल्यूडी मिनिस्टर, दिल्ली के तमाम मंत्री सड़कों पे खड़े होकर पानी के बीच में खड़े होकर पानी निकलवा रहे हैं, रेगुलेटर चालू करवा रहे हैं, किस तरीके से जो जाम, जो चौक, जो नाले हैं, नाली हैं, उनको किस तरीके से साफ कर रहे हैं, सब लोग काम में लगे। हमारे तमाम विधायक, आपने देखा होगा कि दुर्गेश पाठक है हमारे विधायक, वो पानी के बीच में खड़े होकर लोगों को राहत सामग्री पहुंचा रहे हैं। दिल्ली के तमाम पार्षद, तमाम विधायक किस तरीके से दिल्ली के लोगों को इस कष्ट की स्थिति में, इस परेशानी की स्थिति में कैसे उबारा जाए, कैसे इकतालीस हजार लोगों को रिहेबिलिटेशन कराया जाए, उनके रहने की, खाने पीने की व्यवस्था की जाए, ये तमाम लोग कर रहे हैं। लेकिन भारतीय जनता पार्टी का कोई सांसद आपको नजर नहीं आया होगा, भारतीय जनता पार्टी का कोई विधायक आपको नजर नहीं आया होगा, भारतीय जनता पार्टी का कोई पार्षद नजर नहीं आया होगा। सिवाय जब से ये आपदा की स्थिति बनी है तब से लगातार Arvind Kejriwal को गाली देने के, आम आदमी पार्टी की सरकार को गाली देने के अलावा कोई काम नहीं करा। आज हम बार बार यही कह रहे हैं, राजनीति का समय नहीं है, और हम पहले दिन से कह रहे हैं कि जिस तरीके से हथनीकुंड बैराज से पानी आप छोड़ रहे हो, जो एक एसओपी बनी हुई है, एसओपी को आपने दरकिनार कर दिया। वहां से तीन कैनाल जाती है, लेकिन सारा का सारा पानी आपने दिल्ली में डाइवर्ट कर दिया। क्यों Delhi को डुबोने की साजिश आप लोगों ने रची? दिल्ली के लोगों से क्या दुश्मनी है आपकी? सिर्फ यही दिक्कत है कि दिल्ली के लोगों ने तीन तीन बार Arvind Kejriwal की सरकार बना दी। दिल्ली के लोग आम आदमी पार्टी को प्यार करते हैं, Arvind Kejriwal को प्यार करते हैं। भारतीय जनता पार्टी के लोग दिल्ली से, Arvind Kejriwal से नफरत करते करते दिल्ली के लोगों के दुश्मन हो गए। Arvind Kejriwal से नफरत समझ में आती है कि अरविंद केजरीवाल बार बार चुनावों में आपको हरा देते, लेकिन दिल्ली के लोगों से आपको क्या दिक्कत है?
तो घनेन्द्र जी, आरोप तो आप भी लगा रहे हैं ना, तो तो राजनीति और कहते किसे हैं?
आपने Delhi को डुबोने की साजिश रच दी।
आप भी तो यहाँ पर, आप हरियाणा गवर्नमेंट, आप केंद्र सरकार को आप जिम्मेदार ठहरा रहे हैं, आप हरियाणा सरकार को जिम्मेदार ठहरा रहे हैं, आप कह रहे हैं कि नफरत दिल्ली वालों से की जा रही है, क्या ये राजनीति नहीं है?
देखिए देखिए मैं वही तो देखिए मैं विपनेश जी वही तो कह रहा हूं कि भारतीय जनता पार्टी के लोग अगर पहले दिन से हमारे साथ आके खड़े होते, पहले दिन से कहते कि नहीं आज दिल्ली अगर संकट में तो हमारा भी दायित्व बनता है, लेकिन हो कह रहा आपने देखा कल डिविजनल कमिश्नर परसों रात को सौरभ भारद्वाज फोन कर रहे डिविजनल कमिश्नर को, मंत्री 24 घंटे 48 घंटे सड़क पे खड़ा हुआ है, किसी तरीके से पानी निकलवाए, किसी तरीके से लोगों को बचाया जाए, लेकिन क्या डिविजनल कमिश्नर इतने बड़े आदमी हो गए कि मंत्री का फोन नहीं उठा रहे, मंत्री के व्हाट्सएप का मैसेज का जवाब नहीं दे रहे और चीफ सेक्रेटरी जवाब नहीं दे रहे, पूरी की पूरी अफसरशाही ऐसे निरकुंश हो गई और लेफ्टिनेंट गवर्नर उनका बचाव कर रहे हैं, क्योंकि डिविजनल कमिश्नर के नीचे सारे एसडीएम आते हैं, सारे डीएम आते हैं, उनकी जिम्मेदारी बनती है। अगर वहां पे बिजली नहीं जा रही, अगर टेंटों में पानी घुस रहा है, अगर वहां पे खाने पीने की दिक्कत हो रही, तो सारा काम दिल्ली के डिविजनल डीएम और एसडीएम का है और डिविजनल कमिश्नर उनके बॉस है, उनको रिस्पॉन्ड करना चाहिए, लेकिन नहीं हो रहा। एलजी साहब उन अधिकारियों का बचाव करें, ये क्यों हो रहा है? क्योंकि दिल्ली में काला अध्यादेश लाया गया, काला अध्यादेश लाके अफसरों को यह मैसेज दे दिया गया कि दिल्ली सरकार के मंत्री मुख्यमंत्री की सुनने की जरूरत नहीं है, आपकी ट्रांसफर पोस्टिंग अगर कोई करेगा तो लेफ्टिनेंट गवर्नर करेगा, होम मिनिस्टर करेगा। ये आका बन गए, इन्होंने इनको नाजायज शह देनी शुरू कर दी।
दिल्ली डूबी पड़ी है और आप अभी तक अध्यादेश में ही डूबे पड़े हैं और आप उससे निकल नहीं पा रहे।
आज इस विपदा की परिस्थिति में भी।
लेकिन अनुजा।